बीकड़ास फौटीन और फिस्टीन से यह कौनसे कौनसे कंटेस्टेंट साहगे जो अभी तक जो है डुआ पर ट्रेंड कर रहा है लेकल आपकежд आपको बता दो कि धीकड़ास से डोटल जो बलकि fans की basis पे क्योंकि जिस तरीके से fans जैसे hashtag count hype करवाएंगे, trend करवाएंगे उस basis पे engagement list बनाई गई है तो overall अगर देखा जाए तो 14, Big Boss 14 से कौन top 2 आ रहा है, Big Boss 15 से कौन top 2 आ रहा है, Big Boss 16 से कौन top 2 आ रहा है फिलाल वीडियो शुरू करने से पहले चीज़ बता दो, वीडियो इन तक जरूर देखेगा, लेकिन एक twist है कि Big Boss 16 की जो contestant रहा है, इसके पहले वाले list में number 2 पे थी, वो इस list से ही out हो चुकी है लेकिन वो जो नाम top 2 पे हमको दिखाई दे रहा था, वो नाम भट चुका है, कौन आया है उनकी जगह पर, किस ने उनको replace किया है, आई आपको देते हैं, इस बारे में पूरी update, नमशकार, आप देख रहा है फी फाफूस और मैं हूँ आपका अपना दोस्त और host गनेश का अगर अब बात की जाए, बिग बॉस के कंटेस्टेंस की दुभाई, इनका trend करना बहुत जायज है, और होते भी रहते हैं, लेकिन बिग बॉस 14 के कंटेस्टेंस का अभी तक trend होना बहुत बड़ी बात है, इस लिस्ट में जो सबसे पहला नाम है, वो है अली गोनी का, जिनका engagement rate है 309.5K का, फिर अब बढ़ते हैं बिग बॉस 15 की तरफ, तो देखा जाये तो इस में सबसे नीचे जो नाम है वो है रश्मी देशाई का, जिनका है 7.8K का engagement rate, उसके बाद है प्रतिक शैचपाल जिनका है 23.6K का engagement rate, उसके बाद है करन कुंद्रा जिनका है 87.3K क engagement rate और सब से उपर है तेजर्शी प्रकाश जिनका engagement rate है 184.7K का, देन बिग बॉस 16 से देखा जाये तो सब से नीचे जो नाम है वो है निमित का और अहलवालिया जिनका engagement rate है 43.1K का, उसके बाद है अनके गुपता जिनका engagement rate है 103.3K का, उसके बाद है सुबलतौकिर खान जि इस लिस्ट में 327K के साथ शिव ठाकरे, तो अगर देखा जाये बिग बॉस 14, 15 और 16 से कौन ट्रेंडिंग पे है, तो 14 से ट्रेंडिंग पे है रुबीना दिलेक और जास्मिन बसीन, 15 से ट्रेंडिंग पे है तीजर्शी प्रकाश नबर और करन कुंदरा, और 16 से जो नाम इस लिस्ट से आप कितने जादा सहमत है और इस लिस्ट पर आपकी क्या राया हमें जरूर बताएगा हमारे कॉमेंट सेक्षिन में लिख कर और इसी तरीके की और भी बहुत सारी अपडेट्स यानने के लिए बने रही हमारे साथ यानि की फीफा फूस के साथ, धन्यवाद झाल